पाकिस्तान ने इरान पर जवावी हमला कर दिया है ये खबर इस वक्त च्छाई हुई है अब आप सोच रहे होंगे कि इरान और पाकिस्तान दोनों मुस्लिम देश हैं लेकिन दोनों एक दूसरे पर हमला क्यों कर रहे हैं दोनों एक दूसरे की दुश्मन कैसे बन गए हैं। पाकिस्तान और इरान दोनों ही मुस्लिम एक्ता की दुखाई देते हैं। इसलामिक एक्ता का दुनिया को पाट पढ़ाते हैं। और उसके बावजूद दोनों एक दूसरे से लड़ रही है। ये सबाल सबके जहन में है ये मैं आपको बताऊंगी कि कारण क्या है कि दो मुस्लिम देश आपस में एक दूसरे से टक्रा रही है और पूरे दुनिया इस वक्त इसका तमाशा लेख रही है आपको याद होगा कि अभी कुछ समय पहले फिलस्तीन के मुद्दे पर भी इन्हो उसरन मंगलवारात को एरान पाकिस्तान पर ऐर-स्ट्राइक करता है और पाकिस्तान कहता है कि ये हमारी संप्रभूता से हमला है और इसका जवाब हम देंगे और जवाब दे किया है जैश अल असद नाम कि आतंकी सगठनya पर हमने हमला settingASE जिसमें पाकिस्तान कहता है कि दो बच्चे भी वह माले गए और अब पाकिस्तान कह रहा है कि उसने इरानके आतंकी एकलों पर हमला किया है जो आतंकी बेस थे जिसमें बलूज बलूज लिबरेशन कोर्स बलूज लिबरेशन आमी का नाम सामने आ रहा है अब थोड़ा बैक्डाउं में आपको बता है बलूजस्तान आपको बता है कि पाकिस्तान में बलूज लोग रहते हैं लेकिन इरान में एक इलाका है सिस्तान जहां पर भी बलूज लोग रहते हैं और ऐसे में जो बलोच समुधाय है वो कहता है कि सिस्तान और बलुचिस्तान दोनों को मिला दिया जाए, एक आजाद देश की मांगो करते आए। लेकिन जो बलोच लोग एरान में रहते हैं, दरसल इरान शिया मुलक देश है तो बलोच लोग कहते हैं कि वहाँ पर उनके साथ नाइसापी होता है उनको परेशान किया जाता है, उनका उत्पीड़ की हुथा है लंबे समय से ये सब को रहा है ऐसे में वो इरान के खिलाफ रहते हैं, वहां की सरकार के खिलाफ रहते हैं क्योंकि आपको बता है कि इरान तो शिया बहुल है लेकिन यह सुन्नी संगठन है दूसरी तरफ बलुजिस्तान में भी वो भी पाकिस्तान के खिलाफ रहते हैं और यह टकराव जो है यह बलूर्ट समुदाय को लेकर के है अब जो इरान में पिछले महीने आतंकी हमला हुआ था जिसमें पुलिस स्टेशन में हमला हुआ था और पुलिस वाले मारे गए थे एरान ने पाकिस्तान पल्टी मिटन दिया था जो जैशल असद नाम का यह आतंक कि नागरित मारे जा रहे हैं उनके पुलिस वालों को न्कसान हो रहा है यह इरान हमेशा से कहता आया है अब पाकिस्तान ये कहता है कि जुब हाव बलूच Liberation Army Front उनकी सरकार के खिलाफ विद्रव करती है, पाकिस्तान की खिलाफ विद्रु करती है, वो उस आतंकी संगर्णन को शे है इरान देता है, बस तक्रार इसी बात को ले करते हैं, बलोज लोगों के आजादी को ले करके, उनकी मांग को ले करके, और ऐसे में अब ये दूनों